नमस्कार मैं शबनम और आप देख रहे हैं जनता के वाजिस्ता में आपको बता दे कि गरोंटा के काओं पनोडी में मुझूद है और आवास योजना का लाब किसे मिला है वो दिखाने के लिए पोच्छे हैं आपको बता दे कि जो ये घर है अंदर चलके भी तस्वीरे किस तरह से जो गरीब लोग है वो अपना जीवन यापन कैसे कर रहे हैं कि मकान तो बना लिया और वह भी आपको बता दे कि लोन लेकर जो है मकान बनाए जाता है वास युजना का लाब जो है वो नहीं मिला है ये देख सकते हैं कि खुले आसमान के नीचे रहने के लिए पर मजूद है इन से बात्चित करते हैं नमस्कार माता जी शुक्षान दिगरा परमातमा आपको मकान नहीं है हाँ जी बाला का मकान है जी अवर्नात का ये कैसे बनाया आपने गार अजी हमने फिर मतबल हम सुमों में रड़े वे थे हम 15 साल तैसे रह रहे तो हुआ से लिय लगारे देदेः राति ककाम लाखने हमने में आ हम इना अक्तिन का में परमागों धिर म॥ें में रहे जाता 써 तो या परिवारां हम वाढ़ों म॥ें फिर देए finding फेमएं मिलम में बनाया हां हुआ पति क काम करते है ङे मिल सकरते हैं दो ख्ली कर सोबसेख सब्स्त करते कि आ किस तरह से जो गरीब लोग है अपना जीवन यापन कैसे कर रहे हैं यह देख सकते हैं यह वाला जो कमरा है वो खुला आसमान के नीचे रहना पड़ता है और आपको बता दे कि यह देख सकते हैं कि यह जो है पल्ली डाल कर रह रहे हैं यह देखिए छत नहीं है कोई टीन नहीं है कोई कडियो वाली छते भी नहीं है बनाने के लिए पैसे भी नहीं थे लोल लेकर जो है यह चार दिवारी खड़ी करते हैं और आपको बता दे कि दर hai, यहां और आपको, बताते से जिवन यापन करते हैं कि बढ़सातों के दिनों में भी जो है देड कर राते काटने बढती है कि alpha person भी की तुफान भी आता है सरदी भी है गरमी भी आ तो देखी सकते हैं कि अवास योजना का लाब किसे मिला है वो आप कमेंट में जरूर बताएगा और इनसे भी हमने बाचीत की कि किस तरह से लोन लेकर जो है ये दिवारे खड़ी की है किस तरह से जो है छत गेरने के पैसे नहीं है तो छत नहीं गिरवाई है क्योंकि जितना लोन मिला था उसमें तो जो है दिवारे ही बन वाली तो वीडियो को शेख जरूर करते रहिए और कमेंट में अपनी राए भी जरूर दीजेगा इसी के साथ जै हिंद जै भारत